नमस्कार, हम मौजूद हैं हर हाल में हर वक्त आपकी आवाज़ बनकर, बेखौफ आज़ाद आवाज़। हम आज के प्रोग्राम की शुरुआत एक सवाल से कर रहे हैं। सवाल यह है कि पूरी दुनिया में भारत का डंका किसने बजाया? जनता के पैसे पर सरकारी मीडिया के ज़रिए हाउडी मोदी जैसी रैलियों ने, या प्रोफेसर अभिजीत बनर्जी ने, जिन्हें इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला है। अभिजीत और डुफ्लो जो उनकी पत्नी है, माइक्रो क्रेडिट प्रोग्राम्स पर एक रिसर्च की थी अपने एक और सहयोगी के साथ, माइकल क्रेमर के साथ, जिस पे तेरह देशों को शामिल किया गया था। इस पर जो शहर शामिल थे उनमें हैदराबाद, उदयपुर, उत्तर प्रदेश के कुछ शहर और बिहार के भी कुछ शहरों को रखा गया था। इसके ज़रिए ये जानने की कोशिश की गई थी कि जो लोग रोज़ दो डॉलर यानी एक सौ चालीस रुपये से कम कमाते हैं उनके कंजम्पशन पैटर्न क्या हैं, वो किस तरह से उस पैसे को खर्च करते हैं और उनकी आमदनी का ज़रिया क्या है। अभिजीत बनर्जी अभी Massachusetts Institute of Technology MIT, वहाँ पर इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं। इससे पहले वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में भी पढ़ा चुके हैं। ये भारत दूसरे भारतीय हैं जिन्हें इकोनॉमिक्स के लिए नोबेल प्राइज़ मिला है। अभिजीत बनर्जी का जन्म उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। कोलकाता के साउथ पॉइंट स्कूल से पढ़ाई पूरी करने के बाद प्रेसिडेंसी कॉलेज से बैचलर की डिग्री हासिल की। उसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ तिरासी के बीच जेएनयू में एमए की। जेएनयू जिसे आजकल देशद्रोह का पर्याय भी माना जाता है। जेएनयू में पढ़ाई करते वक्त वो 300 छात्रों के साथ 10 दिन के लिए तिहाड़ जेल भी गए थे। बनर्जी ने उन्नीस सौ अट्ठासी में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री हासिल की। इनकी बड़ी पहचान बनी सन 2011 में जब इनकी किताब Poor Economics Radical Rethinking of the Way to Fight Global Poverty आई थी। इससे जब अभिजीत बनर्जी को नोबेल पुरस्कार दिए जाने का ऐलान हुआ तो कई अर्थशास्त्रियों ने उनके योगदान को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के हार्डवर्क से जोड़कर बताना शुरू कर दिया है। हार्डवर्क और हार्वर्ड का रिश्ता, ये जो बयान है ये नरेंद्र मोदी के उस बयान की वजह से किया गया जिसमें उन्होंने कहा था hard work is hard work जो होता है वो हार्वर्ड से कहीं ज़्यादा ताकतवर होता है। बहरहाल मेरे साथ हैं जेएनयू के वरिष्ठ अर्थशास्त्री professor emeritus Shri Anjan Mukherjee. Professor Anjan Mukherjee, आपने प्रोफेसर अभिजीत बनर्जी को पढ़ाया भी है। Sir, I thank you very much for sparing your time for us and welcome to our show.
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरा पहला सवाल आपसे ये कि अभिजीत को जो नोबेल प्राइज़ मिला है उसके लिए जेएनयू और आपको तो मुबारक देते ही हैं हम।
Thank you.
अभिजीत को मिले इस नोबेल की सबसे बड़ी अचीवमेंट, उपलब्धि आप क्या मानते हैं? Is it a personal achievement और what does it mean for the world?
देखिए, इकोनॉमिक्स का जो रिसर्च का धारा था उस उसमें थोड़ा चेंज आ गया। आ, ये अभिजीत का पर्सनल लाइफ में भी, ये पर्सनल एकेडमिक लाइफ में भी इसमें ये चेंजेस आ गए। पहले वो इकोनॉमिक थियरी करते थे, लेकिन आ, उसके बाद उन्होंने एक्सपेरिमेंटल रिसर्च करने शुरू कर दिए।
जी।
और ये मेरे पास सबसे ज़्यादा जो उनका कंट्रीब्यूशन जो सबसे इम्पोर्टेंट लग रहा था कि आ, बड़े क्वेश्चंस को छोटे छोटे टुकड़े में अगर हम अगर हम बांट लिया जाए तो वो छोटे क्वेश्चंस के मुद्दे पर हम पूरा सवाल के जवाब ढूंढ सकते हैं।
जी।
लेकिन इसको कैसे किया जाए, तो इसके लिए वो रैंडमाइज्ड कंट्रोल जो ट्रायल्स
जी।
वो लगाने शुरू किए, तो उससे ये छोटे प्रश्न के ऊपर एनालिसिस आसान हो गया।
जी। मैं जी।
तो अब देखिए, जैसे आप आपको एक उदाहरण देने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको दो तीन टाइप के पॉलिसीज़ हो सकते हैं कि आ, लोगों को, बच्चों को मिड डे मील दिया जाए या वैक्सीनेशन किया जाए या किताब दिया जाए उनको, या उनके मदर की एजुकेशन लेवल बढ़ाया जाए, लिटरेसी लेवल। तो इसमें से कौन सा, सब कुछ अगर एक साथ करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है, लेकिन ये कर नहीं पाते हैं। तो इसमें से एक अगर पॉलिसी चुनना है कि किसके ऊपर गवर्नमेंट खर्चा किए, तो इसके बारे में वो एक कुछ एक उपाय निकाल पाएंगे, इसका जवाब मिल पाएगा।
जी, मैं आप पर मैं इसका थोड़ा डिटेल दे देता हूँ, आप पर वापस आता हूँ मैं मैं आप पर वापस आता हूँ।
लेकिन ये बहुत
जो जैसा प्रोफेसर अंजुम मुखर्जी कह रहे हैं, बीबीसी के मुताबिक अभिजीत बनर्जी की ही एक स्टडी से भारत में, जैसे प्रोफेसर बता रहे हैं, विकलांग बच्चों की स्कूली शिक्षा बेहतर बन पाई है।
जिससे करीब 50 लाख बच्चों को फ़ायदा पहुंचा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का कहना है कि अभिजीत बनर्जी के मॉडल पर ही उनकी सरकार दिल्ली के सरकारी स्कूलों के हालात बदलने में कामयाब हुई है। दिल्ली के सरकारी स्कूलों में ड्रॉप आउट रेट कम करने के लिए लॉन्च की गई मिशन चुनौती स्कीम को प्रोफेसर बनर्जी के सुझावों के आधार पर ही तैयार किया गया था। अभिजीत बनर्जी मोदी सरकार की नीतियों की आलोचना भी कर चुके हैं। मोदी सरकार के सबसे बड़े नोटबंदी के फैसले के ठीक 50 दिन बाद बनर्जी ने कहा था कि मैं इस फैसले के पीछे के लॉजिक को नहीं समझ पाया हूँ। दो हज़ार रुपये के नोट क्यों जारी किए गए? मेरे ख्याल से इस फैसले की वजह से जितना संकट बताया जा रहा है उससे ये संकट कहीं ज़्यादा बड़ा है। इतना ही नहीं, वो उन 108 अर्थशास्त्रियों के पैनल में भी शामिल थे जिन्होंने मोदी सरकार पर देश के जीडीपी के रियल डेटा के साथ हेरफेर करने का आरोप लगाया था। इसमें यॉन ड्रेज, जयती घोष, रितिका खेड़ा जैसे अर्थशास्त्री भी शामिल थे। सर, मैं आप पर वापस दोबारा आता हूँ। जो आप जैसे बता रहे थे कि रैंडमाइज्ड वाला, और उसका एक एग्जाम्पल ये भी है कि जो डिफरेंटली एबल्ड बच्चे हैं उनको बहुत फ़ायदा पहुंचा है। मेरा सवाल आपसे ये है कि आप मानते हैं कि ट्रिकल डाउन थ्योरी फेल हो रही है और दूसरी तरफ अभिजीत के नोबेल पुरस्कार से फिर से फोकस गरीबी पर आ गया है, पूरी दुनिया की गरीबी पर आ गया है। क्या अभिजीत के मॉडल से गरीबी हटाने में भी मदद मिल सकती है?
हाँ, ज़रूर हो सकती है। मेरा ख्याल है कि आपने पहले दो प्रश्न किया आपने, एक तो ट्रिकल डाउन इफेक्ट, लेकिन देखिए ट्रिकल डाउन इफेक्ट कहाँ पर आ, काम कर रहा है, कहाँ काम नहीं करेगा, इसको और और नैरो डाउन करना होगा तब हम क्योंकि ये जनरल कोई प्रश्न कि ट्रिकल डाउन इफेक्ट काम करेगा या नहीं, ये जवाब देना बहुत मुश्किल है, बिकॉज कंडीशंस बदल जाते हैं।
जी। जी।
एक जगह जो कंडीशंस हैं दूसरे जगह ये कंडीशन नहीं है। और इनका पूरा रिसर्च का जो आ, का, आ, पद्धति है, the techniques, they are impervious to uh, the local conditions. ऐसा तो अगर हो सकता था तो बहुत अच्छा होता, लेकिन दे आर नॉट.
जी।
मतलब लोकल कंडीशंस के साथ साथ ये चेंजेस हो जाते हैं रिजल्ट्स में, तो इसको थोड़ा समझ के ए, ए, आगे बढ़ना है।
जी।
लेकिन अगर आपको कॉज एंड इफेक्ट इसमें ए, इस, इसको खोजना पड़े तब आपको ऐसा कुछ एक्सपेरिमेंट्स करना पड़ेगा नहीं तो आप बिलीफ के ऊपर बोलेंगे कि ना ये पॉलिसी मेरा बिलीफ है ये काम करेगा।
जी।
लेकिन उसके ऊपर कोई एविडेंस अगर बेस्ड रिसर्च जो बोलते हैं जिसको
जी।
वो एविडेंस कुछ है ही नहीं तो आपके किसके ऊपर रिसर्च के फाइंडिंग्स बेस करेंगे?
जी सर।
तो आपको ऐसा एक्सपेरिमेंट्स करना पड़ेगा और उसके आधार पर आप कुछ पॉलिसीज़ चूज़ कर सकते हैं तो इससे फ़ायदा हो हो ही सकता है। जैसे आपने बताया कि दिल्ली स्कूल में गवर्नमेंट स्कूल्स में काफ़ी इफ़ेक्ट्स आए हैं और सक्सेसेस मिले हैं तो ऐसे ही मिल सकते हैं सब जगह।
जी सर।
लेकिन ये सब जगह के लिए अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स करना पड़ेगा।
जी सर।
एक एक्सपेरिमेंट से सब जगह के ऊपर आप नहीं कर पाएँगे।
जी सर, मैं आप पर वापस आता हूँ। ट्रिकल डाउन माने अगर मैं एक हज़ार कमाता हूँ तो मेरे सबसे नीचे वाला जो आदमी है उसके पास सौ रुपये पहुँचेंगे। मैं दस हज़ार कमाता हूँ तो एक हज़ार पहुँच सकता है, दस लाख कमाता हूँ तो हो सकता है दस हज़ार पहुँच जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। जो लोग कमाते हैं वो पूरा सेंट्रलाइजेशन कर लेते हैं पैसे का, अपने पास ही रखते हैं। दूसरी बात, जैसा प्रोफेसर अंजन मुखर्जी बता रहे हैं कि अगर गरीबी पर फोकस आया है और जो अभिजीत बनर्जी का फॉर्मूला है उसको ज़रूरी नहीं कि एक यूनिवर्सली लगाया जा सके एक ही फॉर्मूला को, मुख्तलिफ़ जगहों पर एक्सपेरिमेंट करके उसके बाद जो नतीजे आए सामने उसके हिसाब से। बहरहाल अभिजीत बनर्जी के मुताबिक इंडियन इकॉनमी इस वक्त डगमगाई हुई है। अभी मौजूदा डेटा ये भरोसा नहीं जगाते हैं कि देश की इकॉनमी जल्द सुधरने वाली है। अभिजीत बनर्जी ने कहा कि पिछले पाँच छः सालों में हमने कम से कम कुछ विकास तो देखा है, लेकिन अब वो भरोसा भी जा रहा है। अभिजीत बनर्जी ने 9 अक्टूबर को अमेरिका के ब्राउन यूनिवर्सिटी में एक सेमिनार के दौरान भारत की आर्थिक मंदी के लिए सेंट्रलाइजेशन, केंद्रीयकरण को जिम्मेदार ठहराया था। बनर्जी ने आर्थिक हालात सुधारने के लिए मोदी सरकार को मनरेगा, मजदूरी बढ़ाने, सरकारी संस्थानों को मजबूत बनाने और पीएमओ का दखलंदाजी बंद करने जैसे सुझाव दिए थे। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जो दखलंदाजी होती है वो बंद करने के सुझाव दिए थे। साथ ही उन्होंने राजनीति से प्रेरित फैसले वापस लेने की सलाह भी दी थी। अभिजीत बनर्जी ने कहा था कि मौजूदा सरकार को लगता है कि सरकार को और अधिक ताकतवर होना चाहिए, इसलिए सभी फैस-, फैसलों का फिर से सेंट्रलाइजेशन किया जा रहा है, जबकि वो डीसेंट्रलाइजेशन की बात करते हैं। अधिकतर फैसले पीएमओ से लिए जाते हैं। उन्होंने कहा कि असल में आप संस्थाओं को ख़त्म नहीं कर रहे हैं, बल्कि उनकी ताकत छीन रहे हैं, उनकी जो ऑटोनॉमी है, स्वायत्तता है, वो छीन रहे हैं। नेशनल सैंपल सर्वे के डेटा का हवाला देते हुए अभिजीत बनर्जी ने कहा कि 2014, 2015 और 2017, 2018 के दौरान गांव के और शहरी इलाकों में कंजम्पशन में कमी आई है। ये पहली बार है जब कई सालों में ऐसा हुआ है, तो ये बहुत ही बड़ी चेतावनी भरा संकेत है। अभिजीत बनर्जी ही नहीं, देश के तमाम अर्थशास्त्री विपक्षी दल सरकार को बिगड़ती अर्थव्यवस्था पर चेतावनी दे रहे हैं।
The economy is doing very badly, in my view. Um, it's uh, if you one of the numbers that just came out is the uh, the National Sample Survey, which comes out every one and a half years or so, and it's uh, uh, it gives you the average consumption in urban and rural areas in India. And the fact that we see in that is that between 2014 15 and 2017 18, that number has slightly gone down. So that's a that's a very so glaring warning sign. I there's enormous fight going on in India about which data is right, and the government has a particular view of all data that's inconvenient to it is wrong. But I think even the government is increasingly recognizing that there is a problem. So the economy is slowing very, very fast. How fast?
Professor Mukherjee, मेरा तीसरा और आखिरी सवाल आपसे ये है, जेएनयू और दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में आज़ाद और रोशन सोच बनी रहे, लिबरल और सेक्युलर बहस के लिए जगह बनी रहे, क्या आप मानते हैं कि ऐसा हमारे लिए ज़रूरी है? अगर है तो क्यों?
देखिए यूनिवर्सिटीज़ के बारे में तो लोग बोलते हैं कि, कि let a hundred flowers bloom.
Yes sir.
अगर आप का चिंताधारा एक ही हो तो हो सकता है कि आपको जवाब जाए, लेकिन हो भी सकता है कि आपको जवाब ना मिले। तो अगर दूसरा कोई चिंताधारा किसी का रहे तो शायद एक प्रॉब्लम का समाधान हो सकता है। लेकिन इसीलिए लोग बोलते हैं कि बहुत सारे अप्रोचेस मन में रखना पड़ता है। एंड जेएनयू में यही हम लोग जब पढ़ाते थे अर्लियर टाइम्स कि uh, बहुत सारे अप्रोचेस इकोनॉमिक्स के हैं, सब कोई, सब स्टूडेंट्स ये सब सभी देखते थे कि ऐसा नहीं कि सिर्फ मार्क्स को पढ़ें या एडम स्मिथ को पढ़ें, मार्क्स भी पढ़िए, एडम स्मिथ भी पढ़िए, डेविड रिकार्डो भी पढ़िए, लियो वॉलरस भी पढ़िए, सब कुछ पढ़िए। हमारे देश का जो चिंताधारा है, जैसे चाणक्य अर्थशास्त्र, ये भी याद रखिए कि क्या हो रहा है। तो तभी आप एक समाधान कर पाते हैं।
जी।
लेकिन अगर आप बोल दीजिएगा कि नहीं एक ही चिंताधारा होना चाहिए तब तो बहुत मुश्किल है कि सिर्फ मार्क्सिस्ट होना चाहिए या सिर्फ एडम स्मिथ को पढ़िए और कुछ पढ़ने का ज़रूरत नहीं, तो ये तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
जी सर। Yes sir.
सो इस एक लिबरल अप्रोच टू एजुकेशन रहना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया sir.
Yes.
Thank you very much sir for giving your time to us. Professor Anjan Mukherjee, जो हमारे नोबेल लॉरिएट अभिजीत बैनर्जी बने हैं, ये उनके प्रोफेसर हैं, जेएनयू में उनको पढ़ाया है। हमारी यूनिवर्सिटीज़ को बेकरीज नहीं है जहाँ एक ही तरह के बिस्किट निकलते हों। हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ में दिमाग तैयार होते हैं, बनते हैं, थोड़ा हिलते हैं, फिर अपने आप को करेक्ट करते हैं, विमर्श चलता रहता है, चर्चा चलती रहती है, संवाद चलता रहता है। हम कोई रोबोट नहीं है कि एक फ्लॉपी हमने डाल दी, प्रोग्राम कर दिया और हम सब एक साथ सोचें। इसलिए लिबरल क्रिटिकल स्पेसेस बहुत ज़रूरी हैं, सोचने की आज़ादी बहुत ज़रूरी है। हम लेंगे ब्रेक, आप देख रहे हैं Vinod Dua Live, हम अभी हाजिर होते हैं।
आइए इन्वेस्ट कीजिए इन मैग्निफिसेंट मध्य प्रदेश।
एमपी सिर्फ दिल नहीं है, ये धड़कन हिंदुस्तान की। आइए बनिए ताकत हमारी और हम बनेंगे आपकी। Come, experience the power of trust,
Power of a promise.
power of commitment. आइए बनिए ताकत हमारी और हम बनेंगे आपकी, और हम बनेंगे आपकी।
Investment is an article of faith. Have faith in us, and we will always respect your trust. Come and invest in Madhya Pradesh, magnificent Madhya Pradesh.
ताकत विश्वास की, धड़कन हिंदुस्तान की, मैग्निफिसेंट मध्य प्रदेश।
सपने सच तब होंगे जब आप सपने देखना शुरू करेंगे। ये शब्द हैं उस शख्सियत के जिसके सपनों ने दी इस देश को एक नई उड़ान, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम।
और ऐसे ही हर स्टूडेंट के सपने पूरे करेंगे हम under best guidance of expert faculty team.
Admission open in science and technology, humanities, social science, arts and sports. Doctor APJ Abdul Kalam University, Indore.
Further details contact one eight double zero three double zero two six zero seven two.
आप देख रहे हैं Vinod Dua Live. अब हम बात करेंगे अयोध्या की। अयोध्या के हालात कुछ बदले बदले से नजर आ रहे हैं। सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट में अयोध्या जमीन विवाद की सुनवाई 16 अक्टूबर को खत्म हो रही है, लेकिन इस बीच अयोध्या में सेक्शन 144 लगा दिया गया, धारा 144, जो 10 दिसंबर तक लगी रहेगी। अयोध्या के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अनुज कुमार झा के मुताबिक जिले में अयोध्या जमीन विवाद के फैसले की संभावना को देखते हुए 10 दिसंबर तक धारा 144 लगाई गई है। अब धारा 144 लगाने का फैसला चेहल्लुम, नर्क चतुर-, चतुर्दशी, दीपोत्सव, दिवाली, गोवर्धन पूजा, भैया दूज, चित्रगुप्त जयंती और पंचकोसी परिक्रमा को ध्यान में रखते हुए भी लिया गया है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का दावा है कि शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए धारा 144 लगाई गई। बड़ी अजीबोगरीब बात है कि त्यौहार के जो हालात हों, त्यौहार के दिन हों, उसमें शांति व्यवस्था को लेकर जो चिंता है समझ में आती है, लेकिन धारा 144 की चार से अधिक लोग नहीं कहीं मिल सकते। सरकारी ऑर्डर के मुताबिक इस दौरान बिना किसी इजाज़त के ड्रोन के उड़ाने की भी मनाही है, यानी ड्रोन में जो कैमराज होते हैं उनके उड़ाने की भी मनाही है। <clears throat> इसके अलावा ओवरलोडिंग बोट पर भी रोक लगाई गई है। दिवाली पर आतिशबाजी करने के लिए भी इजाज़त लेनी पड़ेगी। प्रशासन त्योहारों पर सुरक्षा की बात कह रहा है, लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि त्योहारों के दौरान सुरक्षा तो कड़ी होती है, लेकिन धारा 144 नहीं लगाई जाती। तो क्या ये माना जाए कि अयोध्या में कुछ बड़ा होने वाला है? क्या प्रशासन को कुछ संकेत मिले हैं? ये सवाल इसलिए भी उठ सकते हैं कि 5 अक्टूबर को ही मुख्यमंत्री योगी, योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर में कहा था कि जल्दी ही उत्तर प्रदेश के लोगों को एक खुशखबरी मिलेगी। हालांकि उनके बयान पर विवाद हुआ था। इसके बाद उन्होंने सफाई दी थी कि उन्होंने दीपोत्सव मनाने को लेकर यह बयान दिया था। कांग्रेस के प्रवक्ता विजेंद्र त्रिपाठी ने योगी को मोदी का वो बयान याद दिलाया जिसमें कहा गया था कि नेताओं को इस मुद्दे पर बोलने से बचना चाहिए, क्योंकि इस मामले की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। मैं मेरे साथ हैं बातचीत के लिए आईपीएस ऑफिसर रहे श्री के एस सुब्रमण्यन। आप डीजी पुलिस रहे त्रिपुरा में, आपका बहुत बहुत स्वागत है, धन्यवाद है।
धन्यवाद।
सेक्शन 144 के प्रोविजंस क्या होते हैं और किन हालात में लगाया जाता है?
Section 41, 141 is a, 144 is a part of the Indian Penal Code, and this has been specially included in the Penal Code जब कभी मौका आता है जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो भी हो वो कंट्रोल के बगैर ऊपर चले जाता है, उसको रोकने के लिए और प्रिवेंट करने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए एक वन, वन फोर्टी फोर अप्लाई किया जाता है।
144 ji. तो अभी जो अयोध्या में हालात हैं वो ऐसे हैं कि हालात हाथ से बाहर जा सकते हैं।
हो सकता है, क्योंकि ये, अ, जजमेंट तो इन डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट और सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस दोनों मिलके डिसीजन लेते हैं, और अगर उनका जजमेंट ऐसा है तो नेचुरली सिचुएशन, अ, कॉम्प्लेक्स है।
देखिए, जैसे मैंने पहले भी कहा कि जब त्यौहार होते हैं तो जो सुरक्षा की व्यवस्था होती है, जो अरेंजमेंट्स होते हैं, इंतजामात होते हैं, बंदोबस्त जो होता है वो तो कड़ा होता ही है। लेकिन सेक्शन 144 इसमें मेरे ख्याल सिर्फ 4 से ज़्यादा लोग नहीं मिल सकते, 5 से ज़्यादा नहीं मिल सकते, 5 से ज़्यादा लोग नहीं मिलेंगे, वो भी त्यौहार के मौसम में, तो ऐसे गंभीर हालात दिखे होंगे उनको।
नहीं, पाँच से ज़्यादा नहीं, that is a technical requirement, but naturally इतना बड़ा देश है और इतना पॉपुलेशन है, इसमें सिर्फ पांच लोगों को अलाउ करना गलत है, इसीलिए इतना ही हो सकता है, कोई सिचुएशन नहीं होगा।
hmm. जी जी, मैं आप पर दोबारा वापस आता हूँ।
ओके,
आ, हम आगे बढ़ते हैं। अयोध्या मामले में जल्द सुनवाई को लेकर चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ज़रा जल्दी में नज़र आ रहे हैं, बेहद जल्दी में नज़र आ रहे हैं। एएनआई के मुताबिक सुनवाई के उनतालीसवें दिन चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने स्पष्ट तौर पर कहा कि बुधवार को सुनवाई का चालीसवां और आखिरी दिन होगा। पहले कहा गया था कि सुनवाई 17 अक्टूबर तक चलेगी। मीडिएशन की जो मध्यस्थता होती है उसकी कोशिशें नाकाम होने के बाद 6 अगस्त से इस मामले की हफ्ते में 5 दिन सुनवाई हो रही है और वक्त भी ज़्यादा दिया जा रहा है। इस मामले में 17 नवंबर तक फैसला सुनाए जाने की उम्मीद है। इसी दिन chief justice Ranjan Gogoi retire भी हो रहे हैं। इलाहाबाद कोर्ट ने अयोध्या में 2.77 एकड़ विवादित ज़मीन तीन पक्षकारों, जो तीन पक्ष हैं, सुन्नी वक्फ बोर्ड, निर्मोही अखाड़ा और रामलला के बीच बराबर बराबर बांटने का आदेश दिया था। इसके बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। संतों के जो वकील हैं आ, के परासरन, उन्होंने कहा कि यहाँ कोई एडवर्स पोजीशन की मांग नहीं कर रहा है। सोमवार को सुन्नी वक्फ बोर्ड के वकील राजीव धवन ने भी दलीलें दी थी। रामलला विराजमान के वकील सी एस वैद्यनाथन ने जिरह करने के लिए वक्त मांगा है। वैद्यनाथन ने कहा कि कोर्ट को हमको सुनना चाहिए, हम गंभीर मामलों पर भी दलील दे रहे हैं। इस पर सी ए जी, सी जे आई जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने नाराज़गी जताते हुए कहा कि ठीक है, फिर दिवाली तक सुनवाई करते हैं। मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है सुब्रमण्यम साहब कि सन 1990 में मुलायम सिंह की सरकार के दौरान अयोध्या में बहुत बड़ी तादाद में भीड़ को काबू करने के लिए पुलिस को गोली चलानी पड़ी थी, जिसमें कुछ कार सेवकों की मौत भी हो गई थी। सन उन्नीस सौ बयानवे में जो डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर है, जिसे बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि कहते हैं, उसके गिराए जाने के दौरान तब भी भीड़ की तादाद बहुत बड़ी थी। क्या यूपी पुलिस इतनी सक्षम है, केपेबल है कि वो बड़ी भीड़ को हैंडल कर सके?
आई वुड से मुश्किल है यूपी पुलिस के लिए, क्योंकि इतना बड़ा प्रॉब्लम, समस्या बहुत ही बड़ा हो जाता है, इसको रोकना मुश्किल है।
हम्म।
यूपी पुलिस का कॉम्पिटेंस इतना ज़्यादा नहीं है मेरे ख्याल से।
हम्म। तो ये जब और फोर्सेस भी मूव की जा रही हैं, करीब हमने सुना कि 200 इमारतों को आइडेंटिफाई किया गया है, बच्चों के स्कूलों की, प्राइमरी स्कूल हैं और उससे भी बड़े स्कूल हैं, जहाँ पर ट्रूप्स को ठहराया जाएगा। ये कैसे हालात होते हैं? अगर आप डीजी होते, किन हालात में ये फैसला लेते आप?
ये तो गलत फैसला फैसला होगा, मैं हम नहीं करेंगे।
नहीं, फिर भी अगर करता करते अगर आप
कभी कभी वेरी डिफ़िकल्ट सिचुएशन हो जाए, कभी कभी इट माइट बी रिक्वायर्ड, जब डीजीपी डिसाइड करें या डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट डिसाइड करें या चीफ सेक्रेटरी डिसाइड करें या पॉलिटिशियन, होम मिनिस्टर, ऐसा बड़े अफसरान इंटरफियर कर सकते हैं लॉ एंड ऑर्डर में कर सकते हैं।
जी इंटरफेयर कर सकते हैं। हम आगे बढ़ते हैं। अयोध्या में एक तरफ चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ भव्य दिवाली मनाने की तैयारी कर रहे हैं, पाँच लाख से ज़्यादा दिए जलाकर रिकॉर्ड बनाने की तैयारी है। वहीं यूपी के होमगार्ड्स की दिवाली काली कर दी गई है। योगी सरकार ने दिवाली से पहले यूपी के पच्चीस हजार होमगार्ड्स को नौकरी से निकाल दिया है। साथ ही बाकी बचे होमगार्ड्स को अब 25 दिन के बजाय 15 दिन का ही काम मिलेगा। बताया जा रहा है कि कोर्ट के आदेश के बाद उत्तर प्रदेश में होमगार्ड्स का वेतन जो है, उनकी तनख्वाह जो है, पुलिस के बराबर कर दी गई थी, जिससे बजट बिगड़ने का हवाला देते हुए सरकार ने पच्चीस हजार होमगार्ड्स की छंटनी की है। कानून व्यवस्था में ड्यूटी करने वाले होमगार्ड्स की तादाद में भी बत्तीस फीसद तक की छंटनी की गई है। उत्तर प्रदेश में नब्बे हजार में से अब तक चालीस हजार होमगार्ड्स को ड्यूटी से हटाया जा चुका है। पुलिस के सिपाही के बराबर तनख्वाह दिए जाने के कोर्ट के फैसले के बाद यूपी में होमगार्ड्स का एक दिन का अलाउंस पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर छः सौ बहत्तर रुपये हो गया था। ऐसे में सवाल ये है कि बेरोजगारी पैंतालीस साल के हाई लेवल पर, सबसे ऊंचे स्तर पर है, ऐसे में होमगार्ड्स को नौकरी कहाँ मिलेगी? मेरा तीसरा और आखिरी सवाल आपसे सुब्रमण्यम साहब ये है कि होमगार्ड्स का जो काम होता है, उनकी ड्यूटी क्या होती है, उनके काम क्या-क्या होते हैं और बर्खास्त किए गए होमगार्ड्स के लिए क्या-क्या रास्ते हो सकते हैं। पहले तो आप हमें समझाइए उनकी ड्यूटी क्या होती है, उनका जो जॉब प्रोफाइल है वो क्या होता है होमगार्ड्स का।
Home guards are Temporary employees I can say, और उनका रेगुलर ड्यूटीज़ नहीं होता है।
ji.
जो भी पुलिस का ड्यूटी है उसमें सब सहायता देने के लिए होम होम गार्ड्स आ जाते हैं और मिसलेनियस काम करते हैं पुलिस के अंदर।
जी। अच्छा।
और इनका इतने नंबर में, इतना ज़्यादा नंबर में डिसमिस करना तो बहुत ही गलत होगा और human rights violation, major human rights violation है, इसको रोकना मुश्किल है।
जी। जी साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुमन साहब समय लेने के लिए।
Thank you, thank you.
शायद सिक्योरिटी एजेंसीज में ही जाना पड़े उनको या कुछ और काम करना पड़े। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं। हम बात करेंगे ऐसी खबर की जिससे लगेगा कि भारत बहुत फल फूल रहा है, तरक्की कर रहा है, यहाँ ना गरीबी है ना भूखमरी है। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने विदेश मंत्रालय से कहा है कि उसके पास अनाज के इतने ज़्यादा भंडार हैं, इतना ज़्यादा स्टॉक है कि उसके पास जगह की कमी पड़ रही है। इसलिए अगर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स चाहे तो वो ये अनाज ज़रूरतमंद देशों में बांट सकती है। इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक department of food and public distribution ने विदेश मंत्रालय से गुजारिश की है कि ज़रूरत से ज़्यादा गेहूं और चावल को गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट ज़रिए देने की संभावनाओं का पता लगाए। सूत्रों ने मुताबिक उन, उनके मुताबिक बार बार गुजारिश करने के बाद भी कोई सामने पॉजिटिव रिजल्ट नहीं आया है। सरकार की तरफ से ख़रीदे जा रहे गेहूं और चावल की खरीद में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। इससे एफसीआई में गेहूं और चावल का एडिशनल स्टॉक और बढ़ गया है। बीते कुछ सालों में भारत ने कुछ देशों को अनाज की मदद की थी। मसलन 2011, 2012, 2013, 2014, 2017, 2018 में भारत ने साढ़े तीन लाख मीट्रिक टन गेहूं अफगानिस्तान को मदद के तौर पर दिया था। साल 2012-2013 में भारत सरकार ने दो मीट्रिक टन गेहूं येमेन को दिया था। इसके अलावा श्रीलंका, नामीबिया, लेसोथो, म्यांमार को भी चावल दिए गए थे। एक तरफ अनाज के गोदाम भरे पड़े हैं, वहीं हकीकत ये भी है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत 119 देशों में 130वें स्थान पर है, यानी काफ़ी तादाद में लोगों को भरपेट खाना नसीब नहीं हो रहा है। म्यांमार, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान समेत अफ्रीका के कई गरीब देशों से भी भारत पीछे है। यूएन की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत की 14.5 फीसद आबादी अंडर नरिश्ड है, उसको पूरी नरिशमेंट नहीं मिलती है। पाँच साल से कम उम्र के 20.8 फीसद बच्चे अंडर वेट हैं, उनका वज़न कम है। 15 से उनचास साल की इक्यावन पॉइंट चार फीसद महिलाएं एनीमिक हैं, पीलिया की शिकार हैं। हमारी सलाह यह है कि ऐसी संस्थाएं जो सबके लिए लंगर लगाती हैं, खाना खिलाती हैं, राहत और बचाव के काम में हाथ बटाती हैं, उनके ज़रिए इस अनाज का इस्तेमाल किया जाए। जैसे शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी होती है और खालसा एड जैसी संस्थाओं के ज़रिए जो कहीं पर भी मुसीबत हो के लिए पहुंच जाते हैं, उनके ज़रिए इस अनाज का इस्तेमाल किया जाए। ऐसी और भी बहुत सी संस्थाएं हैं। दूसरे, मिड डे मील में ये अनाज भेजा जाए, ताकि अभी हाल की जो खबरें आई कि बच्चों को सिर्फ रोटी और नमक खिलाया जा रहा था यूपी में, और अब ये भी खबर आई कि सीतापुर में सिर्फ हल्दी का पानी दिया जा रहा है मिड डे मील के ज़रिए, ये बच्चों को सिर्फ नमक और रोटी या सिर्फ हल्दी का पानी ना पीना पड़े। सच्ची देश सेवा यही होगी, बजाय बालाकोट, पुलवामा और आर्टिकल 370 के ज़रिए वोट मांगना। कल रात आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।